संगीत का शौक था तो बचपन से ही गुरबानी करना शुरू कर दिया। गुरुद्वारे में घंटों बैठकर गुरबानी का पाठ करता, वहां से गायकी का जो सुरूर चढ़ा उसकी तान में सिख समाज के साथ ही पूरा विश्व झंकृत हो उठा है। हम बात कर रहे हैं पूरी दुनिया में पंजाब और सिख समुदाय का डंका बजाने वाले पंजाबी कलाकार Diljit Dosanjh की। पंजाब के एक छोटे से गांव से आने वाले इस कलाकार को आज बॉलीवुड की मशहूर हस्तियों में गिना जाता है। अंबानी परिवार की कोई पार्टी हो या कोई बड़ा बॉलीवुड इवेंट, इस सितारा हर जगह चमकता है। नमस्कार, आज की वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कि कैसे गुरुद्वारे में गुरबानी का पाठ करने वाले Diljit Dosanjh आज पूरी दुनिया में धूम मचा रहे हैं। उससे पहले यदि आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो इसे सब्सक्राइब करें और वीडियो को लाइक करें। पंजाब के एक मिडिल क्लास परिवार में जन्मे Diljit Dosanjh के लिए फिल्म इंडस्ट्री में अपनी पहचान बनाना आसान नहीं था। दिलजीत खुद एक किसान परिवार से आते हैं। उनका जन्म 6 जनवरी उन्नीस सौ चौरासी को पंजाब के जालंधर जिले की फिल्लौर तहसील के एक गांव दोसांझ कला में हुआ था। उन्होंने एक इंटरव्यू में बताया कि उन्होंने सिर्फ दसवीं तक की पढ़ाई की और वह आगे नहीं पढ़ पाए। उनका असली नाम दलजीत सिंह है, जिसे बाद में उन्होंने बदलकर Diljit Dosanjh रख लिया। वो बचपन से ही संगीत प्रेमी रहे हैं। संगीत के प्रति अपने प्रेम के कारण उन्होंने छोटी उम्र में ही गुरुद्वारे में गुरबानी कीर्तन करना शुरू कर दिया था। उस वक्त शायद ही किसी ने सोचा होगा कि गुरबानी कीर्तन करने वाला ये साधारण सा लड़का एक दिन Punjabi Music Industry पर राज करेगा। इस तरह धीरे धीरे Diljit Dosanjh की प्रतिभा को पहचान मिली और वह Punjabi Music Industry में आ गए। हालांकि फिल्म फेयर को दिए इंटरव्यू में दिलजीत ने कहा था, मैंने कभी भी सुपरस्टार बनने का सपना नहीं देखा था। मैं संगीत में अपना करियर बनाना चाहता था। हालांकि मुझे ये भी लगता था कि अगर मैं संगीत की दुनिया में सफल नहीं रहा तो मैं फैक्ट्री में वर्कर का काम कर लूंगा। ध्यान देने वाली बात है कि दिलजीत का पहला एल्बम इश्क दा उड़ा साल 2004 में फाइन टोन कैसेट्स के साथ आया था। इसके बाद उन्होंने फाइन टोन के साथ ही और भी म्यूजिक एल्बम बनाए। उनका तीसरा एल्बम स्माइल बहुत लोकप्रिय हुआ। साल 2011 में उन्होंने पंजाबी फिल्म इंडस्ट्री में कदम रखा। उनकी पहली film the lion of Punjab थी। फिल्म भले ही फ्लॉप रही, लेकिन इसका गाना लख अट्ठाईस कुड़ी दा जबरदस्त हिट हुआ। इसके बाद दिलजीत ने फिल्म जिन्हें मेरा दिल लुटिया की जो हिट रही। लगभग एक दर्जन पंजाबी फिल्मों में अभिनय करने के बाद दिलजीत ने अपना बॉलीवुड सफर शुरू किया। 2016 में रिलीज हुई बॉलीवुड फिल्म उड़ता पंजाब में दिलजीत ने अपनी एक्टिंग से सभी को प्रभावित किया। इसके बाद उन्होंने अनुष्का शर्मा और सूरज शर्मा के साथ फिल्लौरी फिल्म भी की, जिसमें वो एक गायक बने थे। इसके बाद उन्हें अन्य बॉलीवुड फिल्मों के भी ऑफर मिलने लगे और इस तरह धीरे-धीरे बॉलीवुड में भी वो काफी लोकप्रिय हो गए। अपनी इस कामयाबी के दम पे ही Diljit Dosanjh आज 160 करोड़ रुपयों के मालिक हैं। उनके पास मुंबई के खार में थ्री बी एच के अपार्टमेंट है, जिसकी कीमत 10 से 12 करोड़ रुपए है।
इसके अलावा उनका अमेरिका में अपना घर है और कैलिफोर्निया में भी एक डुप्लेक्स है। Diljit Dosanjh को लग्जरी कारों का शौक है। उनके कलेक्शन में एक दशमलव नौ दो करोड़ रुपए की पोर्श कायन, दो करोड़ रुपए की पोर्श पनामेरा जैसी महंगी कारें हैं। आपको Diljit Dosanjh कैसे लगते हैं, हमें कमेंट सेक्शन में जरूर बताएं।